तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ज़्यादा टेस्टी मिठाई। ये मिठाई सिर्फ 10 मिनट में बन के तैयार हो जाती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए रखेंगे हम सबसे पहले गैस ऑन करके एक पैन, और मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कप कच्ची मूंगफली। ये मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाती हैं। अब हम क्या करेंगे, मूंगफली को अच्छे से हमें चलाते हुए रोस्ट कर लेना है। हमें मूंगफलियों को जब तक रोस्ट करना है जब तक इनका जो छिलका है वो उतरने ना लगे। तो इसी तरह से बस हम इसको लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि जल्दी से रोस्ट हो जाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। ये देखिए यहाँ पर इनको चलाते हुए मुझे लगभग दो से तीन मिनट का टाइम हो चुका है और ये आप देख सकते हैं कि इनका जो छिलका है काफ़ी आसानी से निकल रहा है। अभी हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ़ कर देते हैं और अच्छे से हम इनको थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर गैस को ऑफ़ कर दिया है। तो हम क्या करेंगे, इनको हम एक प्लेट पर ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिससे कि ये जल्दी से ठंडी हो जाएंगी, तो हमें इनको जल्दी से साफ़ करने में आसानी होगी। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ठंडी हो गई हैं। तो इस तरह से मैंने इनको साफ़ करके तैयार कर लिया है। तो हम इसको साइड से रख देते हैं। अब हम रखेंगे सेम पैन और इसमें मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कप काजू। मैंने यहाँ पर एक टूटे हुए काजू लिए हैं, आपके पास जो अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर काजू और मूंगफली बराबर बराबर ले रही हूँ। एक कप मैंने काजू लिया है तो एक ही कप मैं यहाँ पर मूंगफली ले रही हूँ। ये आपकी चॉइस है, आप इसमें कुछ कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, काजुओं को इसी तरह से चलाते हुए हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा हमें इनको एकदम काला नहीं करना है, बस हल्का सा इनकी नमी ख़त्म होने तक इनको रोस्ट कर लेंगे, जिससे कि टेस्ट भी बढ़ जाता है बर्फ़ी का और काफ़ी बढ़िया भी लगती हैं खाने में। तो ये देखिए इनका कलर भी काफ़ी अच्छे से चेंज हो गया है। अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे एक मिक्सी का जार और इसमें हम ये सारे काजू को डाल देते हैं। साथ ही साथ हम डाल देंगे इसमें ये अपनी मूंगफली। तो सारी मूंगफलियों को अच्छे से डाल देंगे। अब हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा कप चीनी। चीनी आप अपने मिठास के हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा डाल सकते हैं। अगर आपको कम पसंद है तो कम डाल दीजिए, थोड़ा डाल ज़्यादा भी डाल सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर आधा कप चीनी डाली है। इसी कप से हम सारा मेजरमेंट करेंगे। अब हम क्या करेंगे, जार का ढक्कन बंद करके अच्छे से इसका एक पाउडर बना लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसका एक पाउडर बना लिया है। अब ये थोड़ा दरदरा सा है, बट हम इसको भी और फाइन पेस्ट बनाएंगे इसका। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसमें डालेंगे दूध। तो मैं यहाँ पर इसमें टोटल दो कप दूध का यूज करूँगी। तो पहले हम एक कप दूध यहाँ पर डाल देते हैं, बाकी का एक कप हम बाद में यूज करेंगे। तो पहले हम जार का ढक्कन बंद करके अच्छे से इसका एक पेस्ट बना लेते हैं। तो ये देखिए इसका एक स्मूथ कंसिस्टेंसी का ये पेस्ट बिल्कुल बन चुका है। बिल्कुल इसी तरह का हमें इसको बनाना है। अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करके एक कढ़ाई रखेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ यहाँ पर ये एक चम्मच घी, शुद्ध देसी घी डालेंगे हम इसमें। ये घी को अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। घी अच्छे से मेल्ट हो गया है तो अब इसमें एक कप दूध और डाल रही हूँ। मैंने आपको पहले बताया है कि मैं यहाँ पर इसमें टोटल दो कप दूध का यूज करूँगी। तो सारा मेजरमेंट मैंने इसी कप से किया है, आप भी ध्यान रखिएगा। बिल्कुल कोई भी कटोरी गिलास कप वगैरह सेट कर लीजिए, उसी से ही सारा मेजरमेंट आपको करना है।
अब मैंने यहाँ पर जो पेस्ट बनाया है उसको भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से हम इसको पेस्ट को इसमें मिक्स कर देते हैं। अभी दूध ठंडा है तो ठंडे दूध में ही हम इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, अच्छे से इसको हम चलाते हुए अच्छे से फेंट लेते हैं जिससे कि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ एकदम पेस्ट बन गया है ये और कोई भी लम्स नहीं है। अब हम क्या करेंगे, गैस का जो फ्लेम है उसको हम हाई कर देते हैं और हाई फ्लेम पे हमें इसको जब तक पकाना है जब तक ये एकदम से बिल्कुल डो फॉर्म में ना आ जाए, यानी कि बिल्कुल जमने की कंसिस्टेंसी में ना हो जाए, जब तक हमें इसको चलाते हुए पका लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर मुझे गड़ी से मिला के तीन मिनट का टाइम लगा है और ये थोड़ा सा थिक हो गया है। आप देख सकते हैं कि पहले से इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी थिक हो गई है पहले से। तो इसी तरह से बस हमें इसको लगातार चलाते रहना है, चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है फ्रेंड्स। यहाँ पर आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, तभी आपकी जो बर्फ़ी है एकदम बढ़िया जमेगी, बिल्कुल मार्केट के जैसी। तो बस इसी तरह से बस हम इसको चलाना नहीं छोड़ेंगे बिल्कुल भी। तो ये देखिए यहाँ पर सात से आठ मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि ये और भी ज़्यादा थिक होती जा रही है। तो इसी तरह से बस हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। और ये हल्का हल्का सा कढ़ाई भी छोड़ रही है, बहुत ज़्यादा नहीं छोड़ रही है, अभी हल्की हल्की सी छोड़ रही है। ये देखिए अब ये पूरी तरह से कढ़ाई छोड़ रही है। आप देखिए मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ कि अब पहले से थोड़ा सा अच्छे से कढ़ाई छोड़ने लगी है, यानी कि मुझे यहाँ पर इसको टोटल पकाते हुए दस मिनट का टाइम लगा है। और ये इस तरह से बिल्कुल कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट कर दिया है इसने। अब हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ़ कर देते हैं। ये देखिए थोड़ा सा और पकाने के बाद अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करने के बाद अब हम क्या करेंगे, हमें इसको लगातार इसी तरह से चलाते रहना है जिससे कि ये और भी ज़्यादा थिक हो जाए। ये प्रोसेस आपको गैस को बंद करने के बाद करना है, क्योंकि कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है तो अभी हमें इसको हल्का सा इसी तरह से थोड़ा सा ठंडा कर लेना है चलाते हुए। तो इसी तरह से बस हम इसको लगातार चलाते रहेंगे, चलाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। यहाँ पर इसको कढ़ाई में ही आपको दो से तीन मिनट तक इसी तरह से चलाते रहना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको लगातार चलाया है, आप देख सकते हैं कि इसने काफ़ी ये थिक हो गई है पहले से। देखिए बिल्कुल जमने की कंसिस्टेंसी में होती जा रही है। ये देखिए अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये पूरी तरह से अब थोड़ी सी ठंडी हो गई, यानी कि बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं हुई है, हल्की ठंडी है, हल्की गर्म है। तो इस तरह से आप देख लीजिएगा चेक करके, इस तरह से बॉल्स बन रही है, यानी कि जमने की बिल्कुल कंसिस्टेंसी में हो चुकी है। अगर आपको लगे कि इस तरह से बॉल्स नहीं बन रही है तो आप इसको थोड़ा सा और पका लीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे इस तरह की ट्रे और इसमें हम लगाएंगे थोड़ा सा घी। तो अच्छे से हम इसको घी से ग्रीस कर देते हैं, जिससे कि जो बर्फ़ी है उसको निकालने में दिक्कत नहीं होगी। तो अच्छे से हम घी से इसको ग्रीस कर देंगे। सारी मिठाई को हम इसमें डाल देते हैं।
बहुत ही बढ़िया एकदम काजू कतली जो होती है फ्रेंड्स, उसको भी आप खाना भूल जाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी मिठाई बनती है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी। कोई आपको बता ही नहीं पाएगा कि ये आपने काजू और मूंगफली से बनाई है। सभी लोग कहेंगे कि ये आपने बिल्कुल काजू से ही बनाई है, इतना अच्छा इसका फ्लेवर आता है, बहुत ही मस्त लगती है खाने में। तो अच्छे से मैंने इसको फैला दिया है। मैं इसको थोड़ा सा मोटा बना रही हूँ, आप चाहे तो थोड़ा सा पतला लेयर में भी इसको बना सकते हैं। तो अच्छे से मैंने देखिए इसको थोड़ा सा क्लीन कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर ले लिए हैं थोड़े से बादाम और ये पिस्ते, इनसे थोड़ी सी हम इसकी गार्निशिंग कर देते हैं, जिससे कि मिठाई देखने में और भी ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो अच्छे से हम इसको इसकी कोटिंग कर देंगे। ये देखिए अच्छे से मैंने इसको फैला दिया है। अब हम क्या करेंगे, स्पैचुला से हम इसको थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं, जिससे कि ये अच्छे से इसमें दब जाएं। अब हम क्या करेंगे, इसको हम पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा ना, उसके बाद ही हम इसको कट करेंगे। तो अभी हम इसको छोड़ देते हैं लगभग एक घंटे के लिए। ये देखिए यहाँ पर एक घंटा हो चुका है और जो हमारी बर्फ़ी है बिल्कुल अच्छे से जम चुकी है। तो अब हम इसके पीस कट कर लेते हैं। बहुत ही आसानी से एकदम सॉफ्ट हमारी बर्फ़ी बनी है और बहुत आसान इसके पीस कट रहे हैं। आपको काटने से ही आइडिया लग गया होगा कि कितनी बढ़िया हमारी बर्फ़ी जम के तैयार हुई है। एकदम सॉफ्ट बनती है, मुंह में जाते ही घुल जाएगी, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको पीस को कट कर लिया है। अब मैं आपको पीस को निकाल के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, वाह कितनी आसानी से इसके पीस निकल रहे हैं। देखिए कितनी मस्त हमारी मिठाई लग रही है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आपने एक बार मिठाई बना के खा ली ना तो आप बाकी की सारी मिठाई खाना भूल जाएंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप इस मिठाई को किसी भी फेस्टिवल पे, किसी भी आपको जब भी कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तभी आप इस मिठाई को बना के खा सकते हैं। तो इसी तरह से हम सारे पीसेस को निकाल निकाल के एक प्लेट पर रख लेंगे। ये देखिए मैं आपको और दिखा देती हूँ कि इसके जो पीस हैं कितने आसानी से निकल रहे हैं। तो देखिए सारे पीसेस काफ़ी अच्छे से निकल रहे हैं। तो इसी तरह से हम इनको निकाल निकाल के एक प्लेट पर रख लेंगे। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी बढ़िया हमारे एकदम पीस जम के तैयार हुए हैं, बहुत ही बढ़िया एकदम मार्केट के जैसी बर्फ़ी बनी है। ये देखिए काफ़ी आसानी से टूट भी रही है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।